जय गुरु जी संगत जी, आज शुक्रवार है, बड़ा ही अच्छा दिन है, बहुत शुभ दिन है शुक्रवार का। संगत जी, आज के सत्संग से पहले हम सभी मिलकर गुरु जी का mantra jaap करेंगे। ओम नमः शिवाय, shivji sada sahay। ओम नमः शिवाय, guruji sada sahay। ओम नमः शिवाय, shivji sada sahay। ओम नमः शिवाय, guruji sada sahay। संगत जी, आज शुक्रवार वाले दिन गुरुजी मेरे से ये सत्संग शेयर करवा रहे हैं, मेरे को बड़ा ही अच्छा लग रहा है। आज का सत्संग सुनकर आपकी सारी परेशानियां खत्म होने वाली हैं। अगर आपके घर में कोई परेशानी चल रही है, कोई दिक्कत चल रही है संगत जी, तो आज वो खत्म हो जाएगी, सिर्फ और सिर्फ इस सत्संग को सुनकर। सभी तरह की परेशानी, जैसे पैसों को लेकर दिक्कत, पैसों की परेशानी, फाइनेंशियल प्रॉब्लम, या आपके घर में संगत जी रोज रोज लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं, घर में रोज रोज कलेश होते हैं, घर का माहौल बड़ा खराब रहता है और आप बड़े परेशान रहते हो आजकल, या फिर आपके घर में कोई और प्रॉब्लम चल रही है संगत जी, तो उसके लिए गुरुजी ने आज ये शुक्रवार का बड़ा ही चमत्कारी सत्संग ब्लेस कर दिया है। संगत जी, ये ऐसा वैसा सत्संग नहीं है, ये तो गुरु जी का बड़ा ही चमत्कारी सत्संग है। आप इस सत्संग को ऐसा वैसा सत्संग समझकर कहीं मत चले जाना, क्योंकि संगत जी ये इतना स्पेशल सत्संग है, इतना चमत्कारी सत्संग है। अगर आपने एक बारी दिल लगाकर शुक्रवार के इस चमत्कारी सत्संग को एक बार सुन लिया ना, इस सत्संग को सुनने के बाद संगत जी आपकी सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी और आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये सब कुछ कैसे हो गया। आप तो संगत जी खुद हैरान हो जाओगे सत्संग को सुनकर। और आप देख लेना ये बात भी, गुरु जी का ये चमत्कारी सत्संग सुनते ही आपको guruji की बड़ी बड़ी ब्लेसिंग मिल जाएगी। guruji आपके घर परिवार के ऊपर अपनी कृपा कर देंगे। और इतना ही नहीं, आज आपके घर में खूब सारा पैसा आने वाला है, बहुत सारा पैसा आने वाला है संगत जी, क्योंकि guruji खुद आज आपके घर में जो आ रहे हैं पैसों की बारिश करने के लिए। तो आप तो तैयारियां करनी शुरू कर दो। आप आज मेरी बात को मानो, आज के इस शुक्रवार के चमत्कारी सत्संग को, स्पेशल सत्संग को पूरा सुनो, ध्यान से सुनो, बीच में छोड़ के मत चले जाना संगत जी, क्योंकि आज का सत्संग सुनकर तो आपको guruji की बड़ी बड़ी ब्लेसिंग मिलने वाली है। guruji आपके घर परिवार के ऊपर अपनी कृपा करने वाले हैं। तो अगर आप सत्संग को बीच में छोड़ के चले जाओगे, सत्संग को अधूरा छोड़ के चले जाओगे, तो फिर आपको कोई ब्लेसिंग नहीं मिलेगी संगत जी। ये बात भी तो है, लोग आजकल ऐसे ही तो करते हैं, सत्संग को बीच में छोड़ के चले जाते हैं, सत्संग को अधूरा छोड़ के चले जाते हैं और फिर बाद में वही लोग बोलते रहते हैं कि हमें तो guruji की ब्लेसिंग ही नहीं मिली, हमारा तो guruji ने कल्याण ही नहीं करा, हमारे घर परिवार पर तो कृपा ही नहीं हुई। संगत जी, मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि आपके साथ भी कुछ ऐसा हो, बल्कि संगत जी मैं तो आपका भला चाहता हूं, मैं तो आपका अच्छा चाहता हूं, मैं तो ये चाहता हूं कि आज आपको guruji की ब्लेसिंग मिल जाए, guruji आपके घर परिवार के ऊपर अपनी कृपा कर दें, आपके घर में सुख शांति बनी रहे, घर में खुशियां आए, घर में सुख आए, घर में खूब सारा पैसा भी आए। संगत जी, मैं तो ये कहता हूं, आपके भले की बात करता हूं, आपके फायदे की बात करता हूं। और अगर बाय चांस, जैसे आजकल आपके घर में पैसों को लेकर बड़ी तंगी चल रही है, घर में बहुत ज़्यादा पैसों की परेशानी है, आपको जगह जगह पे जाना पड़ता है, लोगों के आगे हाथ फैलाने पड़ते हैं, थोड़े थोड़े पैसों के लिए कर्जा लेना पड़ता है, लोगों से बेइज्जतियां करवानी पड़ती हैं, लोगों की बातें सुननी पड़ती हैं। संगत जी, आजकल ना बड़ा बुरा हाल है, किसी के पास फालतू पैसा नहीं पड़ा हुआ कि कोई किसी को दे दे, या कोई किसी की हेल्प कर दे या फिर कोई किसी की मदद कर दे। सभी परेशान है संगत जी। आजकल बंदा खुद परेशान है, अपने पास पैसे होंगे तभी तो कोई किसी को देगा, अपनी जेब में भी तो पैसे होने चाहिए ना संगत जी। लोग सुबह सुबह रोजी रोटी के लिए निकल जाते हैं, रोजी रोटी कमाने के लिए, और जब वही लोग रात को घर वापस आते हैं तो उनकी जेब खाली की खाली होती है संगत जी। बड़ा मुश्किल है आजकल के टाइम में पैसा कमाना संगत जी। आजकल का इतनी महंगाई वाला समय चल रहा है ना कि आप चाहे लाख रुपए महीने के कमा लो संगत जी, फिर भी आपके पास कुछ भी नहीं बचने वाला। ये ऐसा टाइम चल रहा है संगत जी, ये कलयुग है। इस जमाने में एक एक रुपए के लिए बंदा परेशान है। आप देखो, रोजी रोटी अपना घर नहीं चल पा रहा लोगों से, अपने बच्चे नहीं संगत जी हम लोग पाल पा रहे, अपना घर का खर्चा नहीं चला पा रहे, तो हम लोग क्या करेंगे संगत जी, आप मुझे बताओ। और आगे आगे तो और महंगाई होती जाएगी, खर्चे बढ़ते जाएंगे और इतने बढ़ जाएंगे एक टाइम आएगा संगत जी खर्चे कि बंदे के पास सिर्फ मरने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं होगा संगत जी, कोई और ऑप्शन नहीं होने वाला। आप देख लेना संगत जी। और आप देखो आजकल के टाइम में आप किसी के भी घर में चले जाओ, चाहे कोई अमीर है, गरीब है, रिक्शे वाला है, बिजनेसमैन है, किसी के भी घर में चले जाओ, वहां पर आपको पैसों की प्रॉब्लम तो मिल ही जाएगी, पैसों की दिक्कत आपको मिल जाएगी संगत जी उसके घर पे। वो बात अलग है, देखो एक बिजनेसमैन होगा, वो बेचारा 5 लाख के लिए परेशान है, मेरे को 5 लाख की जरूरत है। एक रिक्शे वाला होगा संगत जी, वो कहेगा मुझे 100 रुपए चाहिए, मैं अपने घर 2 सब्जियां ही ले जाऊंगा 50 रुपए में। संगत जी पैसा सबको चाहिए, पैसा संगत जी इतना इंपॉर्टेंट हो गया ना, सबको चाहिए पैसा, पैसे के बिना गुजारा भी नहीं है। किसी को 10 लाख चाहिए, किसी को 100 रुपए चाहिए, किसी को 1000 चाहिए तो किसी को 20 लाख चाहिए संगत जी। जरूरतें सबकी अलग अलग हैं, अमाउंट सबके अलग अलग हैं संगत जी। अमीर आदमी जितना अमीर है उसको उस हिसाब से पैसे चाहिए, लाखों में चाहिए उसको, हिसाब किताब बड़ा होता है ना। वहीं एक गरीब आदमी है बेचारा 100 रुपए में खुश है कि भाई चलो 100 रुपए कमा लूंगा, अपने घर में सब्जी ले जाऊंगा, आटा ले जाऊंगा, वो उतने में खुश है। तो मैं तभी तो आज गुरुजी को यही कह रहा हूं आप सबके सामने, ध्यान से सुनना संगत जी, मैं गुरुजी को बोल रहा हूं, गुरुजी आज आप सारी संगत के घर में पैसों की बारिश कर दो गुरुजी, ताकि कभी किसी संगत को पैसों की दिक्कत ना आए, घर में खूब सारा पैसा तो ऐसे ही पड़ा रहे, घर में पैसा ही पैसा हो जाए। पर वही बात है ना संगत जी, ये सारी चीज़ें तभी हो पाएंगी, ये सब कुछ तभी पॉसिबल है जब आप इस सत्संग को पूरा सुनोगे, ध्यान से सुनोगे, गुरुजी तभी आपको ब्लेस करेंगे संगत जी, और गुरुजी तभी आपका कल्याण करेंगे। ये बात भी तो है। और जाते जाते आप सबसे मेरी ये हाथ जोड़ के विनती है, रिक्वेस्ट है कि आप इस सत्संग को लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना। नीचे बटन आ रहा है लाइक करने वाला भी और शेयर करने वाला भी। अगर आप एक एक करके भी सत्संग को लाइक करते जाओगे ना संगत जी, तो ये सत्संग बड़ी आगे तक जाने वाला है और संगत भी इस सत्संग को सुन सकेगी और गुरुजी की ब्लेसिंग उन सबको भी मिलेगी जैसे हम सबको मिल रही है। जय गुरुजी, shukrana guruji maharaj का। संगत जी, आज हम सब दिल्ली की एक संगत मधु गुप्ता आंटी जी का सत्संग सुनेंगे। मैं सत्संग को स्टार्ट कर रहा हूँ। मैं मधु गुप्ता मॉडल टाउन दिल्ली में रहती हूँ। संगत जी, मेरी जर्नी गुरु जी के साथ साल 2023 में शुरू हुई थी। 2023 पिछले साल ही मैं गुरु जी के पास पहली बार गई थी संगत जी। और ये बात भी मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि मेरा गुरु जी में कोई इंटरेस्ट नहीं था। मतलब कहने का ये है, ना तो मेरे घर परिवार वाले लोग गुरु जी को मानते थे, ना ही मेरे अंकल मानते थे, ना विश्वास था संगत जी। आजकल आपको पता ही है क्या हाल है गुरुओं का, बाबाओं का। संगत जी, ये देख के क्या मन करेगा कि हम गुरुजी के bade mandir में जाएं? आप मुझे बस इस बात का जवाब दे देना कमेंट करके कि क्या आपका मन करेगा अगर आप सारा दिन मतलब न्यूज़ में, अखबारों में आप देखते रहते हो, टीवी चैनल्स पे, न्यूज़ पे जो आती हैं सारी जो खबरें आती हैं कि इस बाबे ने ये कर दिया, इस गुरु ने वो कर दिया, उसके आश्रम में ये वो, दुनिया भर का गंद होता है संगत जी। तो मेरा तो बिल्कुल मन नहीं था गुरुजी के पास जाने का, मैं सच बता रही हूँ आपको। ना हम लोगों का कोई ऐसा मन में था कि बड़ी हमें परेशानी है या कुछ ऐसी बात है, कोई ऐसा चक्कर ही नहीं था संगत जी। मैं तो अपना आराम से, यहाँ मेरा ससुराल है संगत जी, मॉडल टाउन में ना मैं रहती हूँ दिल्ली में, तो यहाँ मेरा ये ससुराल है, मैं शादीशुदा हूँ संगत जी और मेरे दो बेटे हैं। एक बेटा मेरा 25 साल का है और एक बेटा मेरा उनतीस साल का है संगत जी। अच्छे से सारा कुछ चल रहा था। अंकल का मेरा अच्छा काम है संगत जी, चांदनी चौक में हार्डवेयर का काम है उनका, तो सब कुछ ठीक था, कोई दिक्कत परेशानी नहीं थी। तो हम लोग क्यों जाते गुरुजी के पास? गुरुजी के पास तो वो ही जाएगा ना जिसको कोई परेशानी होगी, कोई दुख तकलीफ होगा लाइफ में। ऐसे संगत जी कोई भी नहीं जाता ना, आप मुझे बताओ जरा, कोई जाता है ऐसे? आप डॉक्टर के पास तभी जाते हो जब आप बीमार होते हो, तभी तो आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर आपको दवाई देता है। बिना बात के डॉक्टर के पास कौन जाता है संगत जी? तो वही हाल है। आप देखो संगत जी, मेरे मम्मी पापा इस दुनिया में, मतलब 2022 में उनकी डेथ हो गई थी। 2022 में जब ये महामारी, आपको पता ही है कितना ज़्यादा था इसका प्रकोप, ये महामारी का मतलब इतना ज़्यादा, इतनी बीमारियां आ गई थी संगत जी। तो उस चक्कर में ना मेरे मम्मी पापा दोनों को वही बीमारी हो गई थी, महामारी जो आई थी 2020 में ना, तो उस महामारी के अंदर मेरे मम्मी पापा दोनों को हार्ट अटैक आया और 2022 के जून के महीने में मेरे मम्मी पापा दोनों की डेथ हो गई थी एक ही साथ। मतलब एक दिन, एक दिन पापा की हुई, दो दिन के बाद मेरी मम्मी की हो गई थी। दोनों हॉस्पिटल में एडमिट थे संगत जी, गंगाराम हॉस्पिटल में। अब देखो जो उनका लिखा था, अब देखो मैं पुरानी बातों में नहीं जाऊंगी, जो हुआ ठीक है। मैं संगत जी, मेरी दो बहनें और हैं, मेरा कोई भाई नहीं है, दो बहनें मेरी और हैं। एक बहन मेरी रहती है मम्मी के घर के पास, यानी कि लाजपत नगर के अंदर, जो सेंट्रल मार्केट है ना, वहीं लाजपत नगर में मेरी बहन भी रहती है। और ठीक थोड़ा सा एक किलोमीटर दूर ही मेरी मम्मी का घर है, पापा का घर है। और दूसरी बहन संगत जी मेरी बॉम्बे रहती है। अब आप देखो हमारे साथ में हुआ क्या। मेरी बहनें कहती कि देख मधु, हमें अब इस घर, जो मम्मी पापा का जो घर है, जो वहाँ पे लाजपत नगर में, कहते इस घर को ना अब हम क्या करें, पूरा घर है जड़ से संगत जी, पूरा ढाई सौ गज तीन सौ गज का घर है अप्रॉक्स। तो वो कहती क्या करेंगे घर का बता। मैंने कहा क्या करना है, कोई बात नहीं, पड़ा रहे, कभी जाएंगे, कभी मम्मी पापा की याद ही आ जाती है तो कभी जाके थोड़ी देर बैठ के अपना साफ सफाई करके कभी आ जाया करेंगे। तो कहती यार, मेरी बहनें मुझे कहती देख भाई इतने करोड़ों की जगह खाली रखेगी तू। मैंने कहा करोड़ों की जगह है, ठीक बात है, करोड़ों की जगह है संगत जी। साउथ दिल्ली में मतलब बहुत ज़्यादा रेट्स हैं, अच्छे रेट्स हैं, बहुत पॉश एरिया है लाजपत नगर, कोई ऐसी वैसी जगह नहीं है। आप सब तो जानते ही होंगे, दिल्ली में रहने वाले सब बंदा बंदा जानता है साउथ दिल्ली के बारे में। तो तो कहती है कि अब क्या करें बता इस घर का। मैंने कहा अब देख भाई, मम्मी पापा की याद है ये तो, पापा ने बनाया था इतने अच्छे से, पापा ने संभाल के रखा, घर बनाया पूरा, अपने बच्चों के लिए बनाते हैं सब माँ बाप, अपने लिए कौन बनाता है संगत जी आप मुझे बताओ। अपने लिए कोई कुछ नहीं करता, सब अपने बच्चों के लिए करते हैं। तो मैंने कहा तो इस, इस घर को रख लेते हैं, क्या हो गया, पड़ा रहेगा, हमने कौन सा, हम उस घर पे हमारी नज़र है, होगा करोड़ों का, ठीक है। तो कहती नहीं देख, हम हैं तीन बहनें, ये मेरी बड़ी बहन है सबसे, जो मेरी बॉम्बे बहन रहती है ना संगत जी, बॉम्बे में उसका घर है, आप समझ जाओ बॉम्बे में जिसका घर है वो क्या चीज़ होगी, वहाँ पे भी जड़ से है उसके पास संगत जी। और वो मुझे बता रही थी, मुझे पूरा एरिया याद नहीं है संगत जी, जहाँ पे सारे एक्टर्स वगैरह सब रहते हैं ना, सारे एक्टर्स वगैरह, तो वहाँ उसी के ठीक पास में उसका घर। मतलब वो कहती है कई बार मैंने एक्टर्स को अपने घर के बाहर से जाते हुए, वॉक करते हुए देखा है, दौड़ रहे हैं, सैर कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं। वहाँ तो बॉम्बे में सारी आम बात ही है संगत जी, वहाँ तो सब एक्टर्स आपको वैसे ही मिल जाते हैं घूमते फिरते हुए। तो मतलब कहने का मतलब ये, मैं उसकी अच्छाई के बारे में आपको नहीं बता रही हूँ, मैं ये कह रही हूँ कि देखो आप, उसको लालच नहीं था, लालच किसी को नहीं होता संगत जी, हम तो बहनें हैं, अपना घर हमारा ठीक चल रहा है, हमें क्या नज़र रखनी है पिछले पीछे मम्मी पापा के घर में। मेरी सबसे बड़ी बहन, बॉम्बे वाली बहन, मुझे कहती है देख मधु, हम तीन बहनें हैं, तीनों अच्छी उम्रों की हैं, सबसे छोटी तू है, सबसे छोटी मैं ही हूँ संगत जी, सबसे छोटी बहन ही मैं हूँ, सबसे बड़ी बॉम्बे वाली, उसके बाद लाजपत नगर, उसके बाद मैं। तो कहती देख हम हैं तेरे से बड़े, कल को कुछ हमें हो जाता है ना, भगवान ना करे कुछ हो गया तो देख लड़ाइयाँ झगड़े होने आपस में बच्चों के, कुछ नहीं मिलेगा, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, और जो मम्मी पापा का जो घर है ना, वो घर नहीं रहेगा। फिर बच्चे जाके ताले मार लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, क्योंकि बच्चों का दिमाग अलग होता है संगत जी। हम बहनों को लालच नहीं है ना, बच्चों को तो लालच होता ही है ना फिर कि कहीं से कुछ मिल जाए तो अच्छा हो जाए, बच्चों को तो होता है संगत जी। तो, तो कहती ये, ये समझदारी वाली बात है कि इस घर को ऐसा करते या तो हम किसी को दान दे देते हैं, दान इन द सेंस कि यहाँ कोई मंदिर बन जाए, कोई गुरुद्वारा बन जाए, कुछ मतलब कोई आश्रम बन जाए, कोई ऐसी बात है, या फिर इसको हम बेच देते हैं। उसने मुझे ऐसे बोला और कहती बेचने के बाद मुझे तो एक रुपया भी नहीं चाहिए, मैं नहीं चाहती कि अपने मम्मी पापा के घर का एक रुपया भी मैं अपने पास में लूँ। बेच दो, साइन जब करने हैं मुझे बुला लेना, मैं आके साइन कर दूंगी। मेरे को तो भाई लालच ही नहीं है, मेरी अपनी इतनी हजारों करोड़ों की जगह यहाँ पड़ी है बॉम्बे में, मैं वो देखने नहीं गई तो मैं क्या लाजपत नगर देखने आऊँगी। संगत जी उसने मुझे ऐसे बोला। कहती है तुम तो दिल्ली में रहते हो, तुम्हारे बच्चे तो वहाँ रोज आ जा सकते हैं, लड़ाइयाँ झगड़े बाद में होंगे, कुछ भी नहीं और मिलेगा कुछ भी नहीं किसी को, क्योंकि ये बहनों तक ही होता है बस। आगे बहन के बच्चे खड़े हो जाएं तो संगत जी फिर क्या भरोसा किसी का, कल को आपस में बच्चे ही बोलेंगे कि हमें दो हिस्सा दो, ये करो वो करो, हम नहीं रहेंगे तो बाय चांस। और सबके बेटे हैं, हम सब बहनों के बेटे हैं संगत जी, किसी का मतलब लड़की नहीं है किसी की भी। तो ये बड़ा चक्कर था। तो मेरी लाजपत नगर वाली बहन कहती है कि मेरे तो पास ही पड़ता है मम्मी का घर, तो मैं देखती हूँ जरा कि उसकी क्या वैल्यूएशन है, क्या मतलब वहाँ पे क्या बन सकता है, क्या मैं किसी डीलर से पूछती हूँ, किसी बिल्डर वगैरह से, अपने अंकल को कहती हूँ कि पूछते हैं जरा यहाँ किसी से। मैंने कहा ठीक है पूछ लो। संगत जी आप यकीन करो मेरी बात का, अगले दिन ही मेरी लाजपत नगर वाली बहन का फ़ोन आ जाता है। मेरी बहन मुझे कहती है कि देख मधु, जो पापा का जो घर है ना, मम्मी पापा का, वो घर कम से कम पंद्रह से सोलह करोड़ रुपए का है आज की डेट में। एक बिल्डर है, वो कहते हैं आप पागल हो गए हो, यहाँ पे आश्रम बनाओगे, मंदिर बनाओगे, गुरुद्वारा बनाओगे, इतनी अच्छी रहने की जगह है, आपने दान ही करना है तो कुछ पैसों का दान कर देना ना गुरुद्वारे में, मंदिर में, आश्रम में, जगह का दान क्यों करते हो। संगत जी उस बिल्डर ने ये बात मेरी बहन को बोली कि जगह का दान क्यों करते हो आप, थोड़ा समझदारी से काम लो, कुछ पैसे आप चाहे तो पूरे के पूरे पैसे दान कर देना, पर इस यहाँ पे ना आश्रम वगैरह की ये जगह देखो, कॉलोनी है पूरी, पूरा यहाँ पे अच्छे भले मिनिस्टर वगैरह यहाँ पे लोग रहते हैं, सबके अच्छे अच्छे आईएएस ऑफिसर वगैरह सारे संगत जी वहीं रहते हैं, सारे अफसर आईएएस आईपीएस वगैरह सबके अक्सर वहाँ पे लाल बत्ती वाली गाड़ी आपको दिखेंगी जहाँ मेरे मम्मी पापा का घर है। तो कहते हैं यहाँ पे ऐसा देखो, आप इस घर को बेच सकते हो, आप आज कहोगे मैं कल ही यहाँ पे है वो लेने वाले लोग, वो आपका घर ले सकते हैं, आप बोलो तो। मैंने कहा भाई देख लो, बड़ी बहन से पूछ लो, बॉम्बे वाली से, मैं क्या बताऊँ, मैं तो, मैं तो छोटी हूँ, मैं क्या बताऊँ, मेरी थोड़ी चलेगी, बड़ी बहन से पूछो। उसने बॉम्बे वाली बहन से पूछा मेरी, तो कहती है हाँ बेच दो, कोई बात नहीं, पैसे मुझे मत देना, साइन जब करने हैं बता देना, साइन करने आ जाऊंगी, जो करना है कर देना, दान वान कर दो अच्छे से, ताकि मम्मी पापा की आत्मा को भी शांति मिले कि भाई हमारे घर के पैसे अच्छी जगह पे लगे हैं। ठीक है।
संगत जी, अब जब सब कुछ फाइनल हो गया था, अब guruji maharaj ने अपनी कृपा करनी थी, guruji ने बुलाना था अपने पास में कि भाई तुम आओ मेरे पास, मैं तुमको ब्लेस करूं। संगत जी वही हुआ। guruji maharaj की आप कृपा देखो, हम जब साइन करने के लिए, जब हमारी बिल्डर के साथ में और जो लेने वाले थे उनके साथ में मीटिंग हुई पहले, उससे साइन करने से पहले एक दिन कि भाई ये पेमेंट वगैरह का चक्कर है, ऐसे है वो है, सारी बातें बातें हुई, मेरे अंकल भी गए हुए थे। तो उस बिल्डर के ऑफिस में ना संगत जी guruji का स्वरूप लगा हुआ था, जो बिल्डर है। अब मैं बड़ी हैरान, मैंने कहा अपने ऑफिस में लोग फोटो लगाते हैं, भगवान की छवि लगाते हैं, राधा कृष्ण जी की, राम जी की, हनुमान जी की, शिव जी की, माता रानी जी की, सबकी छवि होती है, स्वरूप होते हैं अच्छे अच्छे। आपने ये क्या, ये कौन है ये? मैंने ऐसे ही पूछा ये कौन है जो सामने फोटो लगी हुई है? वो बिल्डर कहते हैं ये ना हमारे guruji हैं, हम तो इन्हीं को मानते हैं, इनको ही मानते हैं हम लोग, आज इन्हीं की बदौलत आज हम करोड़ों रुपए में बैठे हुए हैं, वरना मैं कुछ भी नहीं था मैडम। वो मुझे ऐसे कहते कहते मैं कुछ नहीं था, मेरे पास एक रुपया भी नहीं था, इन्हीं सड़कों के ऊपर मैंने भीख मांगी हुई है, इन्हीं सड़कों के ऊपर किसी टाइम पे मैंने हाथ फैला के मैं लोगों से पैसे मांगता था, और आज guruji maharaj की कृपा से आज मैं करोड़ों का सौदा एक दो घंटे में ही कर देता हूँ। संगत जी बड़ी हैरान हुई मैं, मैंने कहा अच्छा इतनी कृपा होती? कहते हैं हाँ। और जो लेने वाले लोग थे ना संगत जी, आप यकीन करो मेरी बात का, वो भी guruji की संगत, वो भी guruji को मानने वाले। अब, अब देखो ये कृपा थी, क्या था, वो सोलह करोड़ का घर नहीं बिका हमारा, हमारा घर बिका बीस करोड़ का। जो लेने वाले लोग थे पता है कहते हैं मुझे, कहते देखो मैडम वैसे मुझे बोलना नहीं चाहिए, आपकी जगह है, आप जानो, आपका काम जाने, हम तो बीस करोड़ में ले रहे हैं इसको, पर आप ना यहाँ पे दान, आप चाहे जो भी करो, चाहे बीस के बीस करोड़ का दान कर दो, पर अब पर ना अपने लिए पैसे आप ज़रूर रखना, क्योंकि ये आपके मम्मी पापा की जगह है। आपके मम्मी पापा कभी नहीं चाहेंगे कि मेरे बच्चे हमारी जगह में से एक रुपया भी ना लें, वो चाहेंगे बल्कि लें, पर आप ऐसा मत करो। संगत जी हम तीनों बहनों ने एक एक करोड़ रुपए का दान किया, सत्रह करोड़ रुपए से संगत जी हम तीनों बहनों ने पैसे बांटे। आज हमारे पास मतलब कमी कोई नहीं है, कोई कमी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, किसी चीज़ की दिक्कत नहीं है संगत जी।
पैसा है तो पैसा बहुत है, हेल्थ है तो हेल्थ बिल्कुल ठीक है, कोई कोई और परेशानी है ही नहीं, काम है तो काम बहुत अच्छे चल रहे हैं, गाड़ियाँ तो गाड़ियाँ बहुत हैं, मकान है तो मकान बहुत हैं, सारी चीज़ें बहुत हैं संगत जी। पर एक जो मम्मी पापा की जो कमी है ना, वो कभी पूरी नहीं हो सकती, कभी पूरी नहीं हो सकती संगत जी। और मुझे गुरुजी ऐसे मिले हैं, मेरे को किसी ने बताया नहीं है गुरुजी के बारे में कि कौन गुरुजी है, क्या कृपा करते हैं, कैसे ब्लेस करते हैं, कुछ नहीं पता था मुझे। ये तो अनजाने में संगत जी गुरुजी मुझे मिल गए और कनेक्शन बन गया और आज मैं गुरुजी की संगत हूँ। ये मेरा छोटा सा गुरुजी का सत्संग था। प्लीज़ आप मेरे सत्संग को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। बाकी आप सबको jai guruji, shukrana guruji, jai guruji संगत जी। आप सभी को दोनों हाथ जोड़कर jai guruji, jai guruji, jai guruji संगत जी।
संगत जी, सत्संग अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और blessing always guruji चैनल के साथ में ही जुड़े रहिए ताकि आपको गुरुजी के नए नए सत्संग सुनने को मिल सकें। jai guruji संगत जी।